अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम एक और स्टोरी मैथ की लेके आए हैं और उस स्टोरी के थ्रू हम देखेंगे कि हम ज्योमेट्री के और डिफरेंट वोकैबुलरी और डिफरेंट टर्म्स और डिफरेंट किस्म की चीज़ें कैसे बच्चों के साथ ना सिर्फ एक्टिविटी में कर सकते हैं बल्कि उन्हें उसके कॉन्सेप्ट भी समझा सकते हैं। आज इस स्टोरी को हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो बहुत फेमस स्टोरी है, 1994 में लिखी गई थी और उसका नाम है the clock for the dreamer. So clock for the dreamer का हम सबसे पहले प्लॉट देखते हैं कि है क्या, उसके बाद हम ये देखेंगे कि एज अ टीचर आप उसमें से किस किस्म की एक्टिविटीज़ बच्चों को करवा सकते हैं। पर आपको ये याद रखना है कि आपके बच्चे छोटे बच्चे हैं, आपके बच्चे जो हैं वो थ्री टू एट इयर्स के बच्चे हैं जो आपके प्री स्कूल से ग्रेड वन और टू में होंगे, उनको सामने रखते हुए हम ज्योमेट्री के कौन सी इंटरेस्टिंग चीज़ें और कौन से कॉन्सेप्ट उन्हें सिखाएंगे। तो हमारे पास कहानी मौजूद है। कहानी के अंदर एक इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर है जो है एक आर्क ड्यूक है। आर्क ड्यूक जो है वो एक टेलर को एक असाइनमेंट देता है कि वो अपने लिए तीन उसको क्लॉक्स बनाने हैं और अपनी फैमिली के लिए भी आ, उसको गॉन्स या क्लॉक्स बनवाने पड़ते हैं। आ, वो एक्चुअली सर्दी से डर रहा होता है और वो चाहता है कि ना सिर्फ मटेरियल बहुत अच्छा हो आ, बल्कि वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग तरीके से उसका डिज़ाइन बना हुआ हो और वो कलरफुल हो। सो वो अपनी डिमांड अपने टेलर को बताता है कि मुझे इस किस्म के क्लॉक्स चाहिए और मुझे इतने चाहिए। सो टेलर ये सोचता है कि आ, इतने ढेर सारे क्लॉक्स मैं अकेले तो नहीं बना सकता, तो वो अपनी तमाम फैमिली को आ, इसकी कंस्ट्रक्शन में इंगेज करता है। अब उसके तीनों बेटे उसके पास मौजूद होते हैं और वो उनको असाइनमेंट बांटता है। टेलर नहीं चाहता कि उसके पास जो मटेरियल मौजूद हैं, क्योंकि आर्क ड्यूक चाहता है कि कलरफुल किस्म का गॉन या कोट या क्लॉक जो है वो बना के दिए जाएँ, आ, उसके लिए उसको बहुत ढेर सारा मटीरियल लगाना पड़ता है और वो नहीं चाहता कि उसके कपड़े ज़ाया हों या मटेरियल मैक्सिमम ज़ाया हो, क्योंकि वो कलरफुल क्लॉक होगा। तो वो क्या करता है, वो एक तरीके के साथ एक डिज़ाइन बनाता है आ, और वो डिज़ाइन में ज्योमेट्रिकल पैटर्न को इस्तेमाल करता है और ज्योमेट्रिकल टर्म्स को इस्तेमाल करता है और अपने बेटों को मल्टीपल किस्म की असाइनमेंट असाइन करता है। सबसे पहले तो वो अपने हर बेटे को आ, एक असाइनमेंट असाइन करने के बाद ये बताता है कि आप अपने जो कलर पैटर्न्स हैं और डिज़ाइन पैटर्न्स हैं उनको इकट्ठा करें, उनके बारे में सोचें कि वो कौन से डिज़ाइन पैटर्न हैं जिसके अंदर कम से कम कपड़ा ज़ाया हो और वो पूरा स्पेस कवर कर लें, कहीं भी कोई सुराख बाकी ना रहे। सो जब वो अपना क्लॉक बना लेते हैं और वो उसको डिस्प्ले करते हैं तो उसका छोटा बेटा अपना क्लॉक लेके आता है जो उसने खुद अपने लिए डिज़ाइन किया होता है और उसके अंदर बहुत ढेर सारे गैप्स होते हैं। उसकी एक वजह ये होती है कि उसने स्क्वायर पैटर्न्स काटे होते हैं, स्क्वायर पैटर्न को जब वो जोड़ता है तो उनके बीच में सुराख रह जाते हैं, अगर वो उन सुराख को बंद करता है तो उनके अंदर झोल पड़ जाता है। It's a very interesting story कि हमारे पास डिफरेंट किस्म की जब ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स मौजूद होते हैं और जब हम उसको आपस में मिलाते हैं, जिसको हम tessellations कह रहे होते हैं, तो हमारे साथ ये ज्योमेट्रिकल जो शेप्स होती हैं वो हमें क्या लिमिटेशंस देती हैं हमारे डिज़ाइन को और क्या स्ट्रेंथ देती हैं, किस किस्म का स्पेस कवर अप कर सकती हैं, किस किस्म का स्पेस कवर अप नहीं कर सकती। नाउ ये ज्योमेट्रिकल थिंकिंग की आ, एक और इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है।
अब एक एक्टिविटी हमारे सामने बनी बनाई मौजूद है, हम इसको स्टडी करते हैं और देखते हैं ये एक्टिविटी क्या है। इसके अंदर लर्निंग ऑब्जेक्टिव जो दिए गए थे स्टूडेंट्स को वो ये दिए गए थे कि वो टेसलेशन पैटर्न्स को इस्तेमाल करते हुए आ, वो अंडरस्टैंड करेंगे कि टेसलेशन होती क्या है। दूसरी, उनको टेसलेशन पैटर्न जब वो बना रहे होंगे अपनी असाइनमेंट और एक्टिविटी के लिए तो उनको पता चलेगा कि अगर एक ज्योमेट्रिकल शेप चेंज हो जाए तो उस ज्योमेट्रिकल शेप के चेंज हो जाने की वजह से उनके पैटर्न पे क्या इश्यूज आते हैं, क्या इफ़ेक्ट होते हैं। सो, इसके लिए एक्टिविटी के स्टेप्स मौजूद हैं। स्टेप नंबर वन सबसे पहले ये है कि ये कहानी को बाकायदा प्रॉपर तरीके से पढ़ा जाए। टीचर क्लास के अंदर आए, कहानी खोले और रीड अलाउड करे और उसके अंदर से वो तमाम वोकैबुलरी निकाल ले जो कि ज्योमेट्री और मैथमेटिक्स की वोकैबुलरी है, उसका एक वोकैबुलरी बैंक बनाए। जाहिर है ये हम लिटरेचर की कहानी तो पढ़ा रहे हैं पर मकसद तो हमारा ज्योमेट्री और टेसलेशंस ही पढ़ाना है। सो, उस वोकैबुलरी को निकाल के बच्चों को कहानी सुनाने के बाद उस वोकैबुलरी बैंक को बच्चों के साथ डिस्कस करे और वो बताए कि ये वर्ड्स कहाँ कहाँ इस्तेमाल हुए थे ताकि पता चले कि वो कॉन्टेक्स्ट या सीन कहाँ था जहाँ ये वर्ड्स आए हैं, ताकि उनकी समझ आ सके कि इन वर्ड्स की क्या मीनिंग्स हैं। और उसके बाद वो एक प्रॉपरली एक एक्टिविटी डिज़ाइन करके बच्चों को दे ताकि वो बच्चे कहानी पढ़ के इस वोकैबुलरी को सामने रखते हुए ये एक्टिविटी करें। अब वो एक्टिविटी क्या हो सकती है, हमारे पास एट्रीब्यूट ब्लॉक्स होते हैं, सिंपल ब्लॉक्स होते हैं, ये वुडन भी हो सकते हैं, गत्ते के भी हो सकते हैं। आ, इन ब्लॉक्स को हम स्टूडेंट्स को दे सकते हैं और स्टूडेंट इन ब्लॉक की मदद से डिफरेंट टेसलेशन पैटर्न बना सकते हैं। जब आप उनको एक असाइन पैटर्न देते हैं और उनसे फिर पूछते हैं कि जब आप ये पैटर्न बना लेंगे, अगर एक सिंपल पैटर्न बनाते हैं और उसको बार बार रिपीट करते हैं तो क्या आपके स्पेस में कोई गैप्स रह जाते हैं या नहीं रह जाते, कौन से डिज़ाइंस ऐसे हैं जिसके अंदर गैप्स रहते हैं, कौन सी ज्योमेट्रिकल शेप्स ऐसी हैं जो बहुत आराम से जेलन नहीं होती बाकी शेप्स के साथ, और उनको कैसे पता चलेगा कि जो आपकी शेप्स की एजेस हैं या उनके एंगल्स हैं वो किस तरीके से स्पेस को कवर अप करते हैं। तो बच्चे जब ये एक्टिविटी कर रहे होंगे they will going to learn all of these stuff. Next step इसके अंदर क्या चीज़ आ जाती है कि जब बच्चे इसको प्रैक्टिस कर लें, छोटी सी एक्टिविटी कर लें, then they can go for a big activity in a group work, जिसके अंदर वो कोई बैनर बना सकते हैं, कोई पोस्टर बना सकते हैं, उसको डिजिटली भी बना सकते हैं, उसको एक्चुअली वो अपने घर जाके पोस्टर्स काट को काट के उनकी शेप्स के साथ बैनर बना सकते हैं। जब आप उनको थीम देंगे कि वो अपनी नेशन को रिप्रेजेंट करें अपने बैनर में या अपने मुल्क के फ्लैग को या टीम को या फैमिली को, तो फिर वो सोचेंगे कि किस किस्म के पैटर्न्स जो हैं उन्हें चाहिए, ज्योमेट्रिकल पैटर्न, और कैसे उन्हें कंबाइन करेंगे कि ये शेप्स या उनका मैसेज जो है वो आप तक कन्वे हो सके। इसके अलावा जब आप इनके काम की एग्जीबिशन करेंगे तो बच्चे ना सिर्फ अपना काम देख के खुश होंगे कि लोगों ने अप्रिशिएट करें, वो दूसरे के काम देख के भी बहुत अप्रिशिएट भी करेंगे और लर्न भी करेंगे।